तो आज हम सीखेंगे कैसे करते हैं अपने विंडोज़ 11 के Login Problems को ठीक। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक चीज़ ज़रूरत होगी जो कि आपकी यहाँ पे आ, मैं उम्मीद रखता हूँ कि आपको अपना पासवर्ड याद रहेगा क्योंकि उसके बिना आप यहाँ पे लॉगिन नहीं कर पाओगे। और तो यहाँ पे आपको सपोज़ यहाँ पे आप पासवर्ड डाल रहे हैं फिर भी आपका लॉगिन नहीं हो रहा है क्योंकि आपका यहाँ पे कुछ एरर हो चुका है। तो अपने विंडोज़ 11 के जो कि यहाँ पे Login Problems है उसको आज हम ठीक करने वाले हैं। तो सपोज़ आपको यहाँ पे अपना ओल्ड पासवर्ड याद है जो कि आपने मतलब पासवर्ड था फिर भी ये लॉगिन नहीं हो पा रहा है, तो सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको एक दो बार ट्राई करना है, अगर नहीं होता है तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपने विंडो मतलब अपने कीबोर्ड्स के बटन्स में आपको प्रेस करना है शिफ्ट वाला बटन। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं, हम यहाँ पे स्क्रीन में दिखा देते हैं, शिफ्ट वाले बटन यहाँ पे आपको प्रेस करने पड़ेंगे एंड प्रेस करने के बाद आपको जाना है अपने पावर बटन पे एंड यहाँ पे आपको जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रीस्टार्ट को प्रेस करना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही रीस्टार्ट को प्रेस करोगे कुछ इस प्रकार का आपको दिख जाएगा। तो इस वाले में आपको जाना है, यहाँ पे ट्रबल शूट वाले पे जाना पड़ेगा आपको। तो चूज़ एन ऑप्शन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसको आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा और ट्रबल शूट वाले पे आपको प्रेस करना पड़ेगा। तो एक बार आप ट्रबल शूट वाले पे प्रेस, प्रेस कर दोगे तो यहाँ पे आपको जैसे कि देख पा रहे हो एडवांस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है एंड देन स्टार्टअप सेटिंग्स पे। तो स्टार्टअप सेटिंग्स पे आप एक बार क्लिक कर लोगे तो कुछ इस प्रकार से दिखेगा और यहाँ पे लिखा रहेगा restart to change Windows options as, बहुत सारे चीज़ें लिखी गई हैं। तो यहाँ पे एनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं यूज़ नंबर की और फंक्शन की वन टू एफ नाइन। तो यहाँ पे अब यहाँ पे आपको नंबर की यूज़ कर करके आपको यहाँ पे सब कुछ करना पड़ेगा। तो हमको यहाँ पे फिफ्थ वाला करना है क्योंकि सेफ मोड पे हमको अंदर जाना है। तो यहाँ पे हम सेफ मोड पे चले जाते हैं। तो यहाँ पे हमको एफ फाइव प्रेस करना पड़ेगा। तो एफ फाइव यहाँ पे हम प्रेस कर लेते हैं और यहाँ पे हमने एफ फाइव प्रेस कर लिया। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से हमारा विंडोज़ के अंदर खुलने के लिए आ चुका है। अपना आपको पासवर्ड आपको डालना पड़ेगा जो कि आपका करंट पासवर्ड था, और यहाँ पे हम डाल लेते हैं अपना पासवर्ड। तो यहाँ पे हम टाइप कर लेंगे अपना पासवर्ड जो कि हमारा पासवर्ड था, और यहाँ पे हमने टाइप कर लिया है। तो यहाँ पे हमने सबमिट भी कर दिया और हम जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा विंडोज़ खुल चुका है। हम ये ज़रूर देख पाएंगे कि हमारे यहाँ पे बिल्कुल ब्लैक बॉक्स बन चुका है एंड साइड पे सेफ मोड लिखा गया है। हम इसके हर कॉर्नर पे अगर देखा जाए तो लेफ्ट में भी है, राइट में भी है एंड पूरी की पूरी विंडोज़ यहाँ पे हमको ब्लैक देखने को मिल रही है। तो इसका मतलब ये पता चलता है कि हम लोग यहाँ पे सेफ मोड पे हैं एंड सेफ मोड में इसका यही फीचर है कि आपको यहाँ पे चारों तरफ दिख जाएगा कि आ, आपका विंडोज़ यहाँ पे सेफ मोड पे है एंड कॉर्नर्स में आपको यहाँ पे दिख जाता है कि सेफ मोड लिखा रहेगा क्योंकि आपका अभी विंडोज़ सेफ मोड पे चल रहा है।
तो आशा तो यही करता हूँ कि अगर आप आपको आपका पासवर्ड याद हो तो आप यहाँ पे आप सेफ़ मोड के अंदर लॉगिन कर पाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है एंड वापस रिस्टार्ट पे प्रेस करना पड़ेगा, जिससे हम यहाँ पे वापस रिस्टार्ट हो जाए, क्योंकि अब सेफ़ मोड से हम चेक कर चुके हैं कि पासवर्ड बिल्कुल सही था एंड कुछ एरर नहीं हुआ है। तो अब आशा तो यही है कि अब यहाँ पे ये खुल जाएगी। तो यहाँ पे आपको ये अपना पासवर्ड डालना है एंड डालते ही आप जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पे वेलकम का दिख जाएगा। तो एक बार हम अंदर आ चुके हैं और जैसे कि आप देख पा रहे हैं पूरा विंडोज़ खुल चुका है। तो कुछ इस प्रकार से करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर अपने लॉगिन प्रॉब्लम को फिक्स। तो बहुत ही आसान था और मेरे यहाँ तक खुल चुका है, उम्मीद तो यही आपके भी खुल जाएगा।